बढ़ते हुए कोरोना संक्रमण को लेकर प्रशासन अब अलर्ट मोड में आ गया है। कोरोना संक्रमित मरीजों को आइडेंटिफाई करने के लिए प्रशासन ने कोरोना जांच का समय बढ़ा दिया है। अब राजधानी में रात 11 बजे तक कोरोना टेस्ट हो सकेंगे। वहीं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की कोरोना जांच करवाने के उद्देश्य से टेस्टिंग की टाइमिंग अब बढ़ा दी गई है। देखिए ये खास रिपोर्ट। बढ़ते हुए कोरोना संक्रमण पर लगाम लगाने के लिए प्रशासन सतर्क हो गया है। एक तरफ प्रशासन वैक्सीनेशन को बढ़ावा देने के लिए जन जागरूकता अभियान चला रहा है, तो वहीं कोरोना मरीजों को आइडेंटिफाई करने के लिए कोरोना टेस्टिंग समय बढ़ा दिया है। राजधानी भोपाल में अब रात 11 बजे तक कोरोना की जांच हो सकेगी। संक्रमण बढ़ने के कारण लोग भी टेस्ट कराने के लिए अस्पतालों में पहुंच रहे हैं, लेकिन टाइमिंग कम होने के कारण उन्हें बिना टेस्ट कराए ही वापस लौटना पड़ता है। संक्रमण को रोकने के लिए टेस्टिंग की टाइमिंग बढ़ाई गई है।
मैं मैं इसमें स्पष्ट करना चाहूँगा कि भोपाल में हम लोग प्रतिदिन लगभग सात से आठ हज़ार सैंपल्स लेते हैं। ये सभी सैंपल्स जो हैं ये विभिन्न लैब्स में भेजे जाते हैं। हमारी सभी लैब्स, चाहे हमारी गांधी मेडिकल कॉलेज की लैब हो या अन्य सभी लैब्स हो, सभी से हमको जो रिपोर्ट्स हैं वो विद इन डेजिग्नेटेड टाइम 24 घंटे के अंदर मिल रही हैं। केवल एक पर्टिकुलर लैब का ये विषय एक दिन के लिए आया था कि उनके पास जो सैंपल्स पहुंचे उनको वो 24 घंटे में हमको नहीं भेज पाए थे। इस संबंध में जो समस्या हुई थी उसका निराकरण भी हमारे द्वारा कर लिया गया है। अन्य और लैब्स भी हैं जो भोपाल में मैप कर ली गई हैं, जिससे हम ये इंश्योर कर सके कि हमारे जितने भी रिजल्ट्स हैं सभी लोगों को समय पे मिले और एक भी रिजल्ट ऐसा ना हो जो समय के बाद मिले। नहीं, दिल्ली नहीं, गुरुगांव गुड़गांव में एक कोई पर्टिकुलर लैब थी जिसमें एक दिन का लैप्स देखने में आया था किसी पर्टिकुलर डे, बट उसको भी सॉर्ट आउट कर लिया गया है। उनसे बात करके उनका लोकली वो लोग एक अपना काउंटर क्रिएट करें जिससे कि वो सारे रिजल्ट्स टाइमली दे पाए, ये हम लोग इंश्योर कर रहे हैं।
कलेक्टर अविनाश लावनिया के निर्देश पर जिले के सभी सरकारी हॉस्पिटलों में रात 11 बजे तक सैंपल लिए जाने के लिए आठ अतिरिक्त टीमें बनाई गई हैं। कोविड संक्रमितों की संख्या में बढ़ोतरी होने के कारण बड़ी संख्या में लोग कोविड आरटीपीसीआर के लिए फीवर क्लिनिक्स में पहुंच रहे हैं। इसके चलते ही अतिरिक्त टीमों की व्यवस्था की गई है। ये टीमें रात 11 बजे तक सैंपल लेगी।
अ, मैं ये बताना चाहूँगा कि हमारे जितने भी बड़े अस्पताल हैं, जितने भी बड़े सेंटर्स हैं, के एन काटजू हो, जेपी हो, हमीदिया हो, उन सभी जगह सेंटर्स की जो संख्या है उसको दुगना कर दिया गया है, जिससे लोगों को ज़्यादा समय ना लगे और इसके साथ ही साथ समय में भी वृद्धि कर दी गई है। रात, देर रात तक भी लोग अपने सैंपल्स दे पाएँ, दस बजे तक भी अपने सैंपल्स दे पाएँ, ये व्यवस्था हम लोगों ने सभी जो हमारे मेन सेंटर्स हैं उन पे की है।
गौरतलब है कि संक्रमण बढ़ने के कारण कई लोग अस्पतालों में टेस्ट करवाने पहुंच रहे हैं, लेकिन टेस्टिंग समय कम होने के कारण अस्पतालों में जांच जल्द ही बंद कर दी जाती थी, जिसके चलते लोगों को परेशान होना पड़ता था। Bureau report, MP news TV, Bhopal.